सबको मेरा प्रणाम है, नमस्कार है। प्यारे बच्चों, BSSC इंटर स्तरीय हरकत शुरू हो गई है। और आप कहिएगा क्या हरकत शुरू हो गई है सर? इससे पता चल रहा है कि बोर्ड जगा हुआ है और 2025 में विधानसभा का चुनाव है। तो मेरे दोस्त आप ये जान लीजिए कि बिहार का जितना एग्जाम है सब हो जाना है 2024 में दिसंबर तक, चाहे वो बिहार एसएससी इंटर स्तरीय हो, चाहे वो बिहार एसएससी ग्रेज, ग्रेजुएट लेवल हो जो वैकेंसी आना है, चाहे वो टीआरई थ्री हो, टीआरई फोर हो, बीपीएससी टीआरई थ्री फोर फाइव, या बिहार पुलिस जो कैंसिल हुआ है, या बिहार पुलिस जो होने वाला है, या सिविल कोर्ट, इस सब एग्जाम हो जाना है अगले छह महीने के अंदर। आप कहिएगा क्यों? तो जितने भी पक्ष और विपक्ष हैं सब केवल और बिहार में, अदर स्टेट सारा छोड़ दीजिए, तो बिहार में सिर्फ इसी बात पर चर्चा हो रही है कि जॉब किसने दिया और कौन देगा। इसका फायदा कहीं ना कहीं विधानसभा चुनाव से पहले आपको देखने को मिलेगा और पर्याप्त रूप से देखने को मिलेगा। इसके लिए आप निश्चिंत रहिए। अगर आपको हमारी बातों पर भरोसा ना हो तो आप खुद से, अगर पॉलिटिकल समझ तो हर बिहार का ग्रेजुएट बच्चा रखता है, आप खुद सोच के देखिए कि अभी पॉलिटिकल माहौल क्या है। दोस्त मेरे, आपके सामने जो नोटिफिकेशन आया है बिहार एसएससी इंटर स्तरीय ऑफिशियल नोटिस जो आया हुआ है वो कुछ इस कदर है, गौर फरमाइएगा, हम पढ़ देते हैं। आ, कहता है द्वितीय इन, दो दो हजार तेईस द्वितीय इंटर स्तरीय, ध्यान दीजिएगा, दो दो हजार तेईस द्वितीय इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा हेतु सुयोग्य अभ्यर्थी से ऑनलाइन आवेदन दिनांक इतना से प्राप्त किए गए। निर्धारित अवधि में परीक्षा शुल्क जमा करने के उपरांत अंतिम रूप से आवेदन समर्पित नहीं किया गया है। अंतिम रूप से सत्ताईस हजार प्लस बच्चों ने आवेदन समर्पित नहीं किया। उक्त परीक्षा के सभी अभ्यर्थियों का निर्देश दिया, को निर्देश दिया गया है कि त्रुटिपूर्ण आवेदन के संदर्भ में उक्त अवधि से में सभी आवश्यक प्रमाण पत्रों के साथ अंतिम रूप से ऑनलाइन आवेदन समर्पित करना सुनिश्चित करें। सभी प्रकार के त्रुटि निवारण हेतु दिनांक सत्ताईस पांच दो हजार चौबीस, इस, इस महीने के सत्ताईस तारीख तक पांच बजे तक आ, समय अंतिम रूप से दिया जा रहा है। अंतिम रूप से ऑनलाइन आवेदन समर्पित करने के पश्चात ऑनलाइन आवेदन की त्रुटियों में सुधार एवं प्रमाण पत्रों के अपलोड करने हेतु वांछित लिंक आयोग के वेबसाइट पर उपलब्ध रहेगा। रहेगा। लोकसभा निर्वाचन 2024 के आदर्श आचार संहिता के परिप्रेक्ष्य में उक्त पर सक्षम प्राधिकार का अनुमोदन प्राप्त है। अभ्यर्थी अद्यतन सूचना हेतु आयोग के वेबसाइट इतना पर आयोग के वेबसाइट इतना का सतत अवलोकन करते रहें। मतलब आपको अवलोकन इसका करते रहना है। सत्ताईस पांच दो हजार चौबीस तक आप किसी भी प्रकार की त्रुटि अगर है तो आप उसको ठीक कर सकते हैं। सत्ताईस सौ अभ्यर्थियों का लिस्ट आयोग के वेबसाइट पर दे दिया गया है, आप वहां जाइए, क्या आपका उसमें नाम है या नहीं है वो चेक कर लीजिए। अगर नहीं है तो अच्छी बात है, इसका मतलब आपका फॉर्म सबमिट है। और अगर आपको किसी भी प्रकार की त्रुटि फॉर्म भरने टाइम में रह गई है तो आप उसको ठीक कर लीजिए। या तो सत्ताईस हजार में अगर आपका नाम है तो आपको जो प्रोसेस है उससे गुजर जाइए, या उसमें नाम नहीं है और आपने किसी भी प्रकार की त्रुटि की है तो उसको आप ठीक कर लीजिए। प्यारे बच्चों, हम फिर से आपको कह दें कि आने वाले 2024 के अगले छह महीने में आपका लगभग बिहार का सारा एग्जाम हो जाना है। आप कहिएगा कैसे? तो अगर आप पॉलिटिकल थोड़ी सी भी समझ रखते हैं और विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए आप पॉलिटिकली खुद से इस बात का डिस्कशन कीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा। तो मेरे दोस्त, आप कहीं भी रहें, तैयारी कर रहे हैं, तो अगर आप अपने फालतू के दोस्त यार में अपना समय व्यतीत कर रहे हैं तो उसको छोड़ दीजिए। आपका एकमात्र दोस्त है वो है आपके मम्मी और पापा। अगर उसके लिए कुछ करना चाहते हैं तो हो जाइए तैयार, क्योंकि मम्मी पापा से बढ़ के आपका कोई दोस्त नहीं है। मम्मी पापा ही आपके सबसे परम मित्र हैं। और यहाँ अगर आप उसको भूल गए हैं, आप क्या सोचे थे, कबाड़ देंगे, फाड़ देंगे, चीर देंगे, और वो चीज़ें आप भूल गए। अगर वो चीज़ें आप भूल गए हैं तो उसको याद कीजिए। और अगर आपको लगता है कि नहीं कोई वैकेंसी नहीं आएगी, कुछ नहीं होगा, तो आप तुरंत रास्ता बदल लीजिए, क्योंकि कंपटीशन इतना हाई है कि हाँ नए वाला को रिजल्ट नहीं मिलना है। आप मेरे दोस्त सेल्फ स्टडी कीजिए, ग्रुप में अपने से ग्रुप बनाकर स्टडी कीजिए, किसी ट्यूटर की मदद लीजिए। जरूरी नहीं कि हमसे पढ़िए, आप किसी से भी पढ़िए, लेकिन दोस्त मेरे रिजल्ट के लिए एक कदम हर दिन जरूर बढ़ाइए, क्योंकि कंपटीशन थोड़ा सा टफ है और अगर उसमें आपको एक सीट लेना है तो हाँ ना से काम नहीं चलेगा। और आपका मित्र सिर्फ और आपके मम्मी पापा हैं, और अगर उसका सर फक्र से ऊपर उठाना है तो उठाइए कलम और लिख दीजिए अपनी तकदीर, क्योंकि मेरे दोस्त आप जिस बैकग्राउंड से आते हैं वहां पर कलम ही एकमात्र उपाय है आपके लिए। इसकी गरिमा को पहचानिए। हम बार बार कहते हैं, अगर खुद पर यकीन न हो तो अपने हितैषियों से पूछिए, पढ़ाई से ही आपका जीवन बदलेगा। नमस्कार। बाकी आप हमसे क्या चाहते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। Thank you very much, love you all.